Namskar dosto, real education channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं सिर्फ दो मिनट में atm पिन को जनरेट कैसे किया जाए। बस दोस्तों आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है। और दोस्तों आपके लिए एक सरप्राइज है, आपका जो नाम है वो सॉर्ट आउट किया जाएगा। यहाँ पे आपका नाम है वो बोला जाएगा real EDUCATION channel पे। नेक्स्ट वीडियो में आपको सिर्फ एक प्रश्न का जवाब देना होगा। भारत की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है, कमर्शियल बैंक भारत की सबसे बड़ी कौन सी है, उसका जवाब है मुझे कमेंट में बता दीजिए। अगर जिसने भी इसका जवाब सही बताया उसको विनर को रैंडमली पिक किया जाएगा और अगले वीडियो में उसका नाम है सॉर्ट आउट लिया जाएगा। इस सवाल का जवाब जरूर दें। तब चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों atm में जाते ही आपको सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिलेगा कि भाई सिलेक्ट योर लैंग्वेज, तो आपको जो भी सूटेबल लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इंग्लिश है सिलेक्ट कर लेता हूँ। इंग्लिश सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा और यहाँ पे लिखा होगा प्लीज सिलेक्ट ऑप्शन। यहाँ पे आपको ऑप्शन सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं अपना ऑप्शन सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंटर पिन भी है दोस्तों और यहाँ पे लिखा है सेट पिन, तो आपको क्या करना है, सेट पिन के ऊपर क्लिक कर लेना है, नीचे वाले के ऊपर क्लिक कर लेना है। और उसके बाद में दोस्तों आपको इस तरीके का ऑप्शन होगा, यहाँ पे आपको लिख लेना है अपने योर एंटर, यहाँ पे लिखा होगा please enter your fourteen digit account number, मतलब यहाँ पे आपको अपने अकाउंट नंबर लिखने हैं। दोस्तों आपके जो चौदह अंक के अकाउंट नंबर होते हैं जो कि बैंक पासबुक में लिखे होते हैं, वो अकाउंट नंबर लिख लेने हैं। और वो लिखने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको करेक्ट दबा देना है। जब आप इसके ऊपर दबा देंगे तो उसके बाद में दोस्तों आपको ये आगे इस तरीके का आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको वापिस अपने अकाउंट नंबर लिखने हैं, मतलब आपके अकाउंट नंबर आपको दो बार लिखने हैं। फिर वापिस आपको करेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे आपको लिखा होगा कि please enter your ten digit mobile number. यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर लिखने हैं। मोबाइल नंबर लिखने के बाद में आपको करेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। दोस्तों जब आप करेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेंगे तो उसके बाद में आपको वापस आगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे आपको लिखना है, वापस आपके मोबाइल नंबर लिखने हैं, मतलब आपके मोबाइल नंबर दूसरी बार लिखने हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको करेक्ट का ऑप्शन होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। करेक्ट के ऊपर दोस्तों क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा और यहाँ पे लिखा होगा प्लीज एंटर योर ओटीपी। आपको अपना ओटीपी नंबर डालना है, जो आपके मोबाइल नंबर आपने अभी रजिस्टर किया था, जो आपने अपना मोबाइल नंबर है अभी डाला था, उसी मोबाइल नंबर को वापस लिखना है। दोस्तों जब आप उस मोबाइल नंबर को वापस लिखेंगे तो वहां पे आपके सामने उस मोबाइल पे ओटीपी चला जाएगा। जब आप दोस्तों वो ओटीपी देख लें तो वो आपको ओटीपी यहाँ पे लिख लेना है। उसके बाद में आपको करेक्ट दबा देना है, मतलब ओटीपी है वन टाइम पासवर्ड लिखने के बाद में यहाँ पे करेक्ट दबा देना है।
उसके बाद में दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे लिखा होगा please enter your new pin, मतलब अब आपको अपना जो नया atm का पिन है वो सेट कर लेना है। जैसे कि आप जो भी चाहे सेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने वन टू थ्री फोर लिखा है और इसके बाद में आपको क्या कर लेना है, कुछ नहीं करना, वापस ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। फिर वापस लिखा होगा कि दूसरी बार अपना atm का पिन लिखिए। जब आप दूसरी बार अपना atm का पिन लिखना होगा, जब आप दो बार अपना atm का पिन लिख लेते हैं तो दोस्तों उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा और यहाँ पे लिखा होगा please wait your transaction being processed, मतलब आपका जो ट्रांजैक्शन है वो उसका प्रोसेस हो रहा है, उसके लिए आपको वेट करना है। उतना हो जाने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा और यहाँ पे लिखा होगा pin change सक्सेसफुली, मतलब आपका जो पिन है वो सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। दोस्तों आपने देखा पिन चेंज करना कितना आसान था। आशा करता हूं आज जो मैंने आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचाई आपके लिए फायदेमंद रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।